નમસ્કાર, સમાચારો સાથે હું છું ઝિલન. હૈદરાબાદ દુષ્કર્મ ઘટનાના ચારેય આરોપીઓને પોલીસ એન્કાઉન્ટરમાં ઠાર મારવામાં આવ્યા છે, જેને લઈને હવે એવું કહી શકાય કે પીડિતાને ખરો ન્યાય મળ્યો છે. અગાઉ લાંબા કેસ ચાલતા અને આખરે ઉંમર કેદની સજા મળતી, જેનાથી દેશને સાચો સંદેશ નહોતો પહોંચતો, પરંતુ પ્રથમવાર એવું બન્યું કે આરોપીઓ જે સજાના લાયક છે તે સજા તેમને મળી. પોલીસ ઘટના સ્થળ પર આરોપીઓને રિકન્સ્ટ્રક્શન માટે લઈ ગઈ હતી, ત્યારે પોલીસે પોતાના હથિયાર તૈયાર રાખ્યા હતા. આરોપીઓએ ભાગવાનો પ્રયાસ કર્યો અને શૂટ એટ સાઇટ કરી આરોપીઓને ધોળા દિવસે તારા દેખાવી દીધા. Zee24Kalakની અપીલ છે કે દેશના તમામ દુષ્કર્મીઓને આવી જ રીતે સજા મળે. તો સત્યાવીસમી નવેમ્બરે આ બનાવ બન્યો હતો. દિશાના દુષ્કર્મીઓને ફાંસીના માંચડે લટકાવવાની માંગ સમગ્ર દેશમાંથી ઉઠી રહી હતી. સાંસદ જયા બચ્ચને પણ સ- સંસદમાં કહ્યું હતું કે આરોપીઓને જનતાના હવાલે કરો. દિશાના કાકાએ પોલીસની કામગીરીને વખાણી છે. પીડિતાને આખરે ન્યાય મળ્યો છે. તો જે ચારેય આરોપીઓ હતા તેમનું એન્કાઉન્ટર કરી દેવામાં આવ્યું છે. દિલ્હી મહિલા આયોગના ચેરપર્સન આ મુદ્દે નિવેદન આપી ચૂક્યા છે. હૈદરાબાદ પોલીસે દેશના અન્ય રાજ્યોની પોલીસને દિશા બતાવી છે તેવું પણ કહી શકાય.
जो हमारा बच्ची मर के आज दस दिन हो गए। दस दिन के अंदर उनको एनकाउंटर में मार दिया। मैं उसको लिए गवर्नमेंट, तेलंगाना सरकार और पुलिस और मैं जो मेरे साथ लोगों को सबको बधाई दे देता हूँ। मैं अभी मेरा बच्ची की आत्मा का शांति आता, आता होगा।
Accused have been encountered and I feel very happy for it, and I, I think this would be an example and nobody will even think of doing it, and I think it's a record time they have did this. I would like to extend my thanks to each and every people who has supported us, as well as, uh, police, media and Telangana government and everyone.
जो इतने जघन्य अपराध करते हैं उन्हें हर हाल में छः महीने के अंदर अंदर फांसी पे लटका दीजिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये कोर्ट प्रोसीजर्स और इन सबको बाईपास करके देश की पुलिस शायद यही करने लग जाएगी जो अब हुआ है। अ, खैर बहरहाल जो भी हुआ है, कम से कम अब वो लोग सरकारी मेहमान तो नहीं बन के रहेंगे, जैसे कि निर्भया के रेपिस्ट आज सात साल बाद तक सरकारी मेहमान बने हुए हैं।
देखिए, मैं इस सजा से मैं बहुत खुश हूँ। पुलिस को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि पुलिस ने, हैदराबाद की पुलिस ने आज एक नजीर पेश की है। जिस तरह से उन्होंने क्राइम किया था, जिस तरह से आज पुलिस के साथ उन्होंने धोखाधड़ी की, पत्थर मारा, पुलिस ने बहुत अच्छा काम किया है। मैं पुलिस की दरिया दिल्ली के का बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, स्वागत करती हूँ। पुलिस पे कोई एक्शन नहीं होना चाहिए। पुलिस ने एक नजीर पेश की है कि जिस तरह से वो क्रिमिनलों का मन बढ़ा हुआ है, आज इसी तरह सजा की जरूरत है। जो मैं सात साल से संघर्ष कर रही हूँ, कोर्ट कोर्ट के धक्के खा रही हूँ, आज भी मैं लोअर कोर्ट के चक्कर लगा रही हूँ कि उनको फांसी दीजिए, लेकिन कोर्ट कह रहा है कि उनका ह्यूमन राइट है, हम फांसी नहीं दे सकते। तो आज ये कोर्ट को, सरकार को, दिल्ली पुलिस को, सबको देखना चाहिए कि आज हैदराबाद के पुलिस ने क्या नजीर पेश किया है। तो मेरा अपने न्याय व्यवस्था से, अपने सरकार से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी निर्भया मुजरिमों को फांसी दे और एक समाज में नजीर पेश करें कि नहीं बच्चों के साथ होगा कुछ, जिस तरह से क्राइम तोड़ के वो क्राइम करेंगे उसी तरह से उनको सजा मिलेगी।
मैं इस काउंटर से हुआ जो है, उनका जो दरिंदों का इनकाउंटर हुआ है, मैं बहुत खुश हूँ। खुश इसलिए हूँ कि हम जिस तकलीफ़ में गुजर रहे हैं आज भी देख रहा हूँ कि हमारी केस को सात साल हो गए, लेकिन वो दरिंदे आज भी ज़िंदा हैं और हम रोज़ मरते हैं। जब कोर्ट में जाते हैं तब उनके वकीलों का सामना होता है, कुछ ना कुछ ऐसे वो शब्द बोलते हैं जैसे हम लोग को तकलीफ़ हो। तो हम जो तकलीफ़ झेल रहे हैं, कम से कम वो परिवार तो तकलीफ़ नहीं झेलेगा उन वकीलों का और उन मुजरिमों का कि अभी ज़िंदा है। तो ये बहुत अच्छा हुआ। हैदराबाद पुलिस को मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने जो कुछ किया बहुत अच्छा किया।
दिशा रेप केस हुआ था, उसके बाद उनको जलाया गया था और आज जब पुलिस आरोपियों को वहाँ पे इन्वेस्टिगेशन के लिए लेके गई थी तो आरोपियों आरोपी जो है वो भागने की कोशिश कर रहे थे और आरोपी अगर भाग गए होते तो और किसी लड़की के साथ कुछ उन्होंने गलत किया होता और आरोपी अगर भाग गए होते तो पुलिस के ऊपर जो है वो आ, मतलब आ, ये किया होता कि पुलिस कुछ काम की नहीं है या पुलिस जो कम पड़ी है। तो पुलिस ने वहाँ पे जो एनकाउंटर का डिसीजन लिया है उसका हम स्वागत करते हैं और तेलंगाना पुलिस का अभिनंदन भी करते हैं, क्योंकि कल अगर आप देखेंगे तो उन्नाव में जो बलात्कार हुआ था वो पीड़िता को पीड़िता के जो आरोपी है जो फरार थे उन्होंने कल जब वो पीड़िता कोर्ट में जा रही थी तब उसको जो है वो जलाने की कोशिश की गई थी। तो आज जो हैदराबाद पुलिस ने जो कदम उठाया है तो मुझे लगता है उसका हम बिल्कुल स्वागत करेंगे। आज दस दिन हो गए दिशा रेप केस और उनको जलाने के बाद दस दिन में ही उनको जो है वो न्याय मिला है। आज उनके पूरी परिवार को भी जो है वो न्याय मिला है और भूमाता ब्रिगेड के तरफ से जो है हम इस निर्णय का स्वागत करेंगे।
आज सुबह का शुक्रिया, ईश्वर का शुक्रिया कि आज हमें बलात्कार की नहीं बलात्कारियों के एनकाउंटर की खबर मिली और मैं सैल्यूट करती हूँ उन पुलिस वालों को कि उन बलात्कारियों को भागने नहीं दिया। और मुझे लगता है कि मीडिया से भी रिक्वेस्ट है कि आज बच्चियों का ये खबर देख के हौसला बहुत बुलंद होगा, हम सबका हौसला बुलंद हो रहा है। मैं कहूँगी कि अब ये खबर 30 तारीख को, 2 तारीख को, 1 तारीख को, आज भी बंगाल में जिस तरह से लगातार रेप हुए हैं, 4 साल, 5 साल, 6 साल, 12 साल, तो अब मुझे लगता है ये न्यूज़ होनी चाहिए कि कितनी जल्दी उन रेपिस्टों को फांसी होती है और कितनी जल्दी अगर जो भागने की कोशिश करते हैं उनका एनकाउंटर होता है। मुझे लगता है अब देश की महिलाएं और बच्चियां अब बलात्कारियों की सजा देखना चाहती हैं, जिसकी आज जो पहल हुई है मुझे उसकी बहुत खुशी है।